Hello everyone, Vikas here. आज हम सेकंड पार्ट करने वाले हैं HISTORY का CHAPTER 1 CLASS 6। पहले हमने पढ़ा था कि हिस्टोरियंस ने किस तरीके से चीज़ें फाइंड आउट करी और हमें पहले कैसे पता लगता था कि लोग किस तरीके से रहते थे। HISTORY के बारे में हमने पहले टॉपिक्स में जाना कि उन्हें क्या क्या चीज़ें मिली, मैनुस्क्रिप्ट्स मिले, पॉट्स मिले, आर्किटेक्चर्स मिले, ठीक है, कुछ ऐसी सिविलाइजेशंस मिली जहाँ से उनको डिफरेंट डिफरेंट टाइप ऑफ पीपल्स के लाइवलीहुड के बारे में पता लगा। सो, अब नेक्स्ट टॉपिक हम करने वाले हैं वन पास्ट और मैनी। देखो, पास्ट का मतलब क्या हुआ कि पहले के टाइम में क्या कुछ हुआ करता था, ठीक है, कैसे कैसे लोग रहा करते थे, डिफरेंट ग्रुप्स ऑफ पीपल रहा करते थे, ठीक है, और उनकी लाइफ कैसे एक दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट थी। अब हम इनके बारे में पढ़ते हैं, जैसे कि आज के डेट में भी हम बात करते हैं ना एग्रीकल्चर एक्टिविटीज़ की, फार्मर्स की बात करते हैं, या हम बात करते हैं पॉलिटिशियंस की, या हम बात करते हैं बिजनेसमैन की, ठीक है, या हम बात करते हैं ऐसे लोगों की जो जॉब्स करते हैं। तो पहले के टाइम में भी ये सब चीज़ें हुआ करती थी, लेकिन जितनी ज़्यादा आज इनमें इम्प्रूवमेंट आई है, ठीक है, डेवलपमेंट हुई है, पहले उतनी नहीं थी। पहले के टाइम में भी फार्मर्स हुआ करते थे, हर्डर्स हुआ करते थे, आज के टाइम में भी हैं। पहले के टाइम में किंग्स एंड क्वींस हुआ करते थे, आज यहाँ पर आ, आपके जो प्राइम मिनिस्टर हैं, ठीक है, या एम एल एज़ हैं, एम पीज़ हैं, वो हैं जो एक तरीके से चूज़ तो हमारे हम ही करते हैं उन्हें, लेकिन हम पे गवर्न वो करते हैं, ठीक है। पहले भी क्राफ्ट पर्सन हुआ करते थे, मर्चेंट हुआ करते थे, और आज भी वो लोग हैं, ठीक है। तो इसी तरीके से जो डिफरेंट लोग हैं वो एक दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट पहले भी थे और आज भी थे, और उनके जो कस्टम्स और प्रैक्टिसेस है वो आज भी हमें दिखाई देते हैं। जैसे कि आप कई सारी सिविलाइजेशंस में, जैसे हड़प्पन सिविलाइजेशन की अगर हम बात करें, या फिर हम बात करते हैं आज की सिविलाइजेशंस में, आज जो चीज़ें प्रैक्टिसेस जो होती हैं एक रीजन के अंदर, एक कल्चर के अंदर, वो कहीं ना कहीं पिछले जो कुछ रीजन्स हैं या पिछले जो हमारे पास है उनसे मिलते जुलते हैं, ठीक है। आप केरल में जाओगे, उत्तर प्रदेश में जाओगे, हरियाणा में, पंजाब में, आ, या हिमाचल, वहाँ पे डिफरेंट कल्चर्स आपको मिलेंगे। अब ऐसा होता है कि जो जहाँ से आता है उनके साथ उनका जो कल्चर है या उसका ज्योग्राफिकल एरिया जो होता है उसका कल्चर भी उस पर काफ़ी ज़्यादा डिपेंड करता है। जैसे कि अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स में जो लोग हैं आज भी वो फिशिंग और हंटिंग के ऊपर या फॉरेस्ट प्रोड्यूस के ऊपर डिपेंडेंट है आज भी, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें पहले भी थी और आज भी, आज की डेट में भी ये सारी चीज़ें वैसी की वैसी ही हैं।
अब जो आज हम बात करते हैं, यहाँ जो लोग जो डिपेंडेंट हुआ करते थे, ठीक है, फूड के ऊपर, पहले के टाइम में भी लोग एग्रीकल्चर के ऊपर ही थे और आज भी लोग जो है एग्रीकल्चर activities को ही एक प्राइमरी सेक्टर के रूप में मानते हैं। नेक्स्ट थिंग जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है इसमें बताई गई है वो ये है कि जो पहले के टाइम में लड़ाइयाँ हुआ करती थी, ठीक है, किंग्स के बीच में जो भी विक्ट्रीज़ होती थी या उनके जो रिकॉर्ड्स हुआ करते थे जिसमें वो जितनी भी लड़ाइयाँ जीतते थे, उनका एक प्रॉपर सिस्टमेटिक रिकॉर्ड रखा जाता था, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर बाद में सामने आया। जबकि जो छोटी मोटी जो ऑर्डिनरी जो लोग थे, जैसे कि हंटिंग करते थे, फिशिंग करते थे या गैदर्स थे या फार्मर्स थे, उनके पास एज सच कोई रिकॉर्ड नहीं मिला। लेकिन आर्कियोलॉजिस्ट को उनकी भी कोई चीज़ें ऐसी मिली हैं, पुरानी चीज़ें मिली हैं, जिसकी वजह से ये पता लगा है कि हाँ ये लोग यहाँ पर ये ये activities भी किया करते थे और ये ये रिकॉर्ड्स बहुत ही इंपॉर्टेंट रिकॉर्ड्स माने गए हैं। What do dates mean, जो नेक्स्ट टॉपिक है कि डेट्स का मतलब क्या होता है। देखो, हमारी लाइफ में डेट्स बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं, क्योंकि जैसे हम सब का ही डेट ऑफ बर्थ है, हम सब का ही बर्थडे मनाया जाता है हर साल एक दिन, ठीक है, और कुछ ना कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स हमारे लिए आ, हमारी लाइफ में आ, आती रहती हैं, ठीक है। सो कभी ना कभी आपने स्कूल स्टार्ट करा होगा, कभी आप स्कूल एंड करेंगे, ठीक है, किसी दिन आप अपनी अचीवमेंट्स करेंगे लाइफ में, वो आपके लिए इंपॉर्टेंट डेट्स सामने आएगी। तो ऐसे ही डेट्स इंपॉर्टेंट पहले भी रहा करती थी, लेकिन पहले के टाइम में जो डेट्स आपने सुना होगा, जैसे कि कहीं पढ़ा होगा एडी और बीसी, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट ये टर्म है एडी और बीसी। बीसी का मतलब क्या होता है? बिफोर क्राइस्ट, ठीक है। बिफोर क्राइस्ट का मतलब क्या हुआ? जब जीसस क्राइस्ट, जो क्रिश्चियन के गॉड माने जाते हैं, भगवान माने जाते हैं, उनका बर्थ हुआ, ठीक है, उसके बाद जो समय आया, ठीक है, उसको एडी लिखा गया, एनो डोमिनी, ठीक है। लेकिन उससे पहले जो भी समय था, ठीक है, उसको हम बोलते थे बिफोर क्राइस्ट, बीसी, ठीक है। तो ये कुछ ऐसी टर्म्स है जो कि पहले के टाइम में जो डेट्स है उनको देख के रखी जाती थी, मतलब यूज़ करा जाता टर्म्स, ठीक है। तो ये बाद में जो है ये ऐसे ही यूज़ होता रहा, ठीक है। एनो डोमिनी का मतलब मैं बता देता हूँ। एनो डोमिनी का मतलब होता है ईयर्स ईयर्स ऑफ लॉर्ड, मतलब भगवान के जो साल थे, मतलब जब जीसस क्राइस्ट पैदा होने के बाद जो समय स्टार्ट हुआ उसे ईयर्स ऑफ गॉड कहा। जैसे लेटर विद द डेट्स आप देख सकते हो, बीसी का स्टैंड क्या होता है? बिफोर क्राइस्ट, ठीक है। एंड एडी का मतलब एनो डोमिनी, ठीक है, in the years of Lord. Lord कौन? जीसस क्राइस्ट के बारे में बात हो रही है यहाँ पर, ठीक है। तो ऐसे ही कुछ वर्ड्स यूज़ हुए हैं, जैसे कि सीई सेंचुरी के लिए यूज़ हुआ है, ठीक है, बी सी ई यूज़ हुआ है बिफोर कॉमा एरा, ठीक है। तो मतलब ये कुछ कॉमन से वर्ड हैं जो कि HISTORY में बड़ा ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। और एक और चीज़ होती है, जैसे कि ना आप कभी भी देखोगे जो आपका बीसी लिखा जाता है ना, वो कभी भी इंक्रीजिंग ऑर्डर में नहीं होता, वो डिक्रीजिंग ऑर्डर में होता है, ठीक है। जैसे कि हम काउंटिंग करते हैं वन टू थ्री फोर, लेकिन पहले के टाइम में जो ज़्यादा बड़े नंबर्स होते थे उनकी वैल्यू कम होती थी। कहने का मतलब ये है कि एक टाइम पीरियड के बाद, जैसे अगर माइनस वन की अगर हम वैल्यू बताते हैं तो माइनस वन हमको क्या होता है कि ज़्यादा बड़ा नंबर होता है माइनस थर्टी से। वैसे ही जो वन ईयर जो होगा वहाँ पर, ठीक है, वो माइनस के उसमें होगा, ठीक है। मैं आपको ड्रॉ करके बताता हूँ, एक मिनट। तो ये मैंने एक ड्रॉ करा है, इससे आपको थोड़ा समझाने की कोशिश करूँगा। ये जो लाइन है ये है ज़ीरो, ठीक है, ये है बीसी बिफोर क्राइस्ट, ये है एडी। अगर हम एक पॉइंट मान लेते हैं, ये मान लो न्यूट्रल पॉइंट है ज़ीरो, तो जब ये मान लीजिए ये इस दिन जीसस क्राइस्ट का जन्म हुआ, तो इससे पहले वाले जो समय है, जो टाइम है, उसको हम बोलते हैं बीसी बिफोर क्राइस्ट। और ये चलता है थोड़ा ऐसे माइनस में, और जीसस क्राइस्ट के बाद आने के बाद वो प्लस में होगा टाइम, मतलब plus one plus two plus three, मतलब one year two year three year four year. लेकिन अगर हम बात करते हैं कि हम कहते हैं कि हम बात कर रहे हैं थ्री इयर्स की, ठीक है, बीसी में, तो हम माइनस थ्री ईयर की बात कर रहे हैं। मतलब क्या है, वो थ्री एक नंबर में नहीं है, वो कम नंबर होगा, ठीक है। मतलब जो वन होगा वो नियर करीब का ईयर होगा, लेकिन थ्री ईयर जो होगा वो पुराना होगा, ठीक है। मतलब ये जो होगा उतना ज़्यादा बड़ा नंबर नहीं माना जाएगा। उसके बाद हम देखते हैं कि कुछ ऐसे हमें इंस्क्रिप्ट्स मिले, इंस्क्रिप्शंस मिले या स्क्रिप्ट्स मिले जिसमें हमें कुछ ना कुछ साइंस मिले और उनका मतलब जो है वो बाद में जो भी हमारे आर्कियोलॉजिस्ट थे उन्होंने उसका मतलब फाइंड आउट करा। तो इंस्क्रिप्शंस कुछ इस तरीके से थी, कुछ कुछ एनिमल्स की थी, कोई साइन बनाए हुए थे और उनका मतलब था, जैसे कि आप ये देख सकते हो बॉक्स का मतलब पी, ये सेमी सर्कल का टी, ठीक है, ऐसी O L M I I S, तो ऐसे उनके कुछ साइंस थे। जैसे अगर हम बात करते हैं आज भी तो हमारी जितने भी कंट्रीज़ हैं वहाँ लगभग कंट्रीज़ के डिफरेंट लैंग्वेजेस हैं, ठीक है, और उनको लिखने का तरीका भी अलग है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें भी पहले के टाइम में हमें देखने को मिलती है, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है HISTORY के, और इनको भी फाइंड आउट करना, इनके बारे में इंफॉर्मेशन निकालनी बड़ा ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, ठीक है। जैसे ये इजिप्ट में, अफ्रीका के जितने नेशंस हैं, अफ्रीकन नेशंस हैं, वहाँ पर बहुत सारे ऐसे इंस्क्रिप्ट्स पाए गए, ठीक है, जो कि काफ़ी ज़्यादा ये कह सकते हो पुराने भी थे, सेकेंडली थिंग बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी थे, ठीक है। सो यहाँ पे ये चैप्टर ख़त्म होता है, हम इसे क्वेश्चन आंसर्स डिस्कस करेंगे नेक्स्ट CLASS में। Thank you.